नमस्कार, ICC T twenty world cup 2022 में आज GROUP A के दो मुकाबले हुए। पहला मुकाबला नामीबिया का श्रीलंका के साथ था। ये मैच बहुत बड़ा उलटफेर साबित हुआ। श्रीलंका की टीम जिसने अभी भी हाल ही में एशिया कप जीता है, वो नामीबिया से पराजित हो गई। नामीबिया ने पहले बल्लेबाजी की, एक समय पे नामीबिया के छह विकेट गिर गए थे और सौ के आसपास उसका स्कोर था, लेकिन जैन फ्राइलिंक और जे जे स्मिथ की जो पार्टनरशिप थी उसने एक तरह से न केवल तेजी से रन बनाए बल्कि श्रीलंका को अंडर प्रेशर ला दिया और एक रन का स्कोर खड़ा कर दिया। जैसे ही श्रीलंका इस स्कोर को चेस कर रहा था, जो दो विकेट उसके जल्दी जल्दी गिरे, दो बॉलों पे दो विकेट बेन शिकांगो के ओवर में, तो एकदम से तीन विकेट गिरने के बाद श्रीलंका प्रेशर में आ गया और आखिरी के छह विकेट भी जो है उसके ताश के पत्तों की तरह गिर गए। तो इस हार से न केवल ये ग्रुप बिल्कुल ओपन हो गया है, वैसे नामीबिया की टीम भी काफ़ी मजबूत दिखाई दे रही है और श्रीलंका ऑलरेडी मजबूत टीम थी, लेकिन इस पराजय से जो है वो एक ग्रुप बिल्कुल ओपन हो गया है। अब बात करें दूसरे मैच की, तो ये मैच काफ़ी लो स्कोरिंग मैच था। यूएई ने जो है 111 रन बनाए 20 ओवर में 8 विकेट के नुकसान पे, और नीदरलैंड की टीम ने ये स्कोर जो है वो 19.5 ओवर यानी एक गेंद रहते जो है वो चेस किया। आखिरी ओवर में छह गेंदों पे छह रन चाहिए थे और दो गेंदों पे लास्ट की एक रन चाहिए था। नीदरलैंड ने तीन विकेट से ये मैच जीत लिया है। ये ग्रुप बिल्कुल ओपन है। अगर कल के मैच की बात करें तो ग्रुप बी में वेस्ट इंडीज और स्कॉटलैंड का सुबह साढ़े नौ बजे मैच शुरू होगा और उसके बाद डेढ़ बजे मैच जिम्बाब्वे का आयरलैंड के साथ होगा। अगर हम स्टैंडिंग की बात करें तो GROUP A की जो स्टैंडिंग अभी बन रही है, नामीबिया टॉप कर रहा है क्योंकि उसका रन नेट रन रेट जो है वो प्लस टू पॉइंट सेवन फाइव है। दूसरे नंबर पे नीदरलैंड की टीम है, वो भी एक मैच जीत चुकी है दो पॉइंट के साथ, उसका जो नेट रन रेट है zero point zero nine seven है। यूएई तीसरे स्थान पर है और श्रीलंका चौथे स्थान पर है। तो ये ग्रुप अभी ओपन है, कुछ भी हो सकता है। श्रीलंका आराम से अभी भी पहुंच सकता है अगर वो नेक्स्ट के दो मैच जीत जाए तो। धन्यवाद, thank you.